नमस्कार आप सभी को। उत्तराखंड राज्य के अध्ययन के क्रम में जनपदवार अध्ययन का जो कॉन्सेप्ट है उसको आज से प्रारंभ कर रहे हैं और आज से जो आपको चर्चा देखने को मिलेगी और प्रत्येक दिन आपको देखेंगे कि एक नए ज़िले की चर्चा होगी और जो हम शुरुआत करने जा रहे हैं जिलेवार अध्ययन के क्रम में, सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे अल्मोड़ा से और अल्मोड़ा से फिर आगे नैनीताल हो गया, देहरादून हो गया और जो भी अन्य ज़िले हैं उत्तराखंड के उनके बारे में हम क्रमगत क्रमगत तरीके से आगे आपको बढ़ेंगे। सबसे पहली बात, अल्मोड़ा से अपनी चर्चा को हम शुरुआत कर रहे हैं। ये आप देख रहे होंगे अल्मोड़ा ज़िले का मैप है और अल्मोड़ा के बारे में आपको कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए। उन फैक्ट के बारे में, उन फैक्चुअल के बारे में हम आपको बताएंगे जहां से लगातार आपकी परीक्षाओं में प्रश्न बनते हैं या जिन संदर्भों में प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं उनकी चर्चा यहां पर देखने को मिलेगी। अब अल्मोड़ा आपको देखने को मिल रहा होगा, ये मैप है अल्मोड़ा ज़िले का। अब जब जिलेवार अध्ययन हम पढ़ते हैं तो सबसे पहली बात जो हमें पता होनी चाहिए किसी भी ज़िले के बारे में कि उसकी अवस्थिति क्या है। अवस्थिति का मतलब सबसे पहले उसकी हम बात करते हैं अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार के, और अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार के साथ साथ हम ये देखते हैं कि उस ज़िले के जो सीमा है, उस ज़िले की जो सीमा है वो किन ज़िलों से लगती है या किन प्रदेशों से लगती है, इसकी बात हम करते हैं। अल्मोड़ा के संदर्भ में जब हम बात करते हैं तो आइए एक एक करके अब यहाँ पर हम चीज़ों को देखते हैं। सबसे पहली बात कि अल्मोड़ा जनपद का जो विस्तार आपको देखने को मिलता है, जब हम उसकी बात करते हैं तो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है कि अल्मोड़ा जनपद का जो विस्तार है, भौगोलिक क्षेत्रफल यदि हम बात करें तो भौगोलिक क्षेत्रफल तीन हज़ार तीन सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर देखने को मिलता है। अल्मोड़ा का जो कुल क्षेत्रफल है वो तीन हज़ार एक सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। यदि इसके हम <clears throat> अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार की बात करते हैं तो आपको देखने को मिलता है कि अक्षांशीय विस्तार की जब बात करते हैं तो 29 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक ये विस्तार देखने को मिलता है। देशांतरीय विस्तार की बात करते हैं तो उन्यासी डिग्री पूर्वी देशांतर से लेकर इक्यासी डिग्री पूर्वी देशांतर तक देशांतरीय विस्तार देखने को मिलता है। तो याद रखना है, भौगोलिक विस्तार की जब बात करते हैं तो भौगोलिक विस्तार तीन हज़ार एक सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर देखने को मिलता है भौगोलिक क्षेत्रफल। और जब हम अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार की बात करते हैं तो अक्षांशीय विस्तार इसका 29 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक। वहीं देशांतरीय विस्तार की जब हम बात करते हैं तो देशांतरीय विस्तार आपको उन्यासी डिग्री पूर्वी देशांतर से लेकर आपको देखने को मिलता है उन्यासी डिग्री पूर्वी देशांतर से इक्यासी डिग्री पूर्वी देशांतर तक देखने को मिलता है। तो ये तो हो गया अक्षांशीय विस्तार और देशांतरीय विस्तार जो आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आपको देखने को मिलता है कि पड़ोसी ज़िले कौन से हैं। जैसे किसी भी जब हम ज़िले के बारे में पढ़ते हैं तो ये जानना ज़रूरी है कि उसके पड़ोसी ज़िले कौन से हैं और साथ ही साथ उसकी सीमा क्या किसी प्रदेश से लगती है वह भी हमें पता होना चाहिए। जब हम इसी तरह से भारत के संदर्भ में पढ़ते हैं तो सबसे पहले हम भारत के पड़ोसी देशों के बारे में अध्ययन करते हैं कि भारत के पड़ोस में, हमारे पड़ोस में कौन-कौन से देश हैं और उन देशों के साथ-साथ हम देखते हैं कि कौन सी सीमा कहाँ पे हमारी जलीय सीमा लगती है, कहाँ पे हमारी स्थलीय सीमा लगती है, या दूसरे शब्दों में बात करें तो कहाँ पे हमारी प्राकृतिक सीमा है, कहाँ पे हमारे देखने को मिलती है मानव निर्मित सीमा। तो उसी प्रकार से जब अल्मोड़ा के संदर्भ में बात करते हैं तो सबसे पहले अल्मोड़ा के पश्चिम में जब हम जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है पौड़ी गढ़वाल। अल्मोड़ा के दक्षिण में जाते हैं तो आपको देखने को मिलता है नैनीताल। यदि अल्मोड़ा के दक्षिण पूर्व में जाते हैं तो आपको देखने को मिलता है चंपावत। यदि अल्मोड़ा के उत्तर पूर्व में जाते हैं तो आपको देखने को मिलता है बागेश्वर। यदि अल्मोड़ा के पूर्व में जाते हैं तो आपको देखने को मिलता है पिथौरागढ़। कुल मिलाकर यदि हम बात करें कि कुल कितने जिले हैं, उत्तर में कौन सा जिला है? चमोली। तो यदि हम बात करें सबसे पहले उत्तर में कौन सा जिला है? चमोली। दक्षिण में कौन सा जिला है? नैनीताल। पूर्व में कौन सा जिला है? पिथौरागढ़, ठीक है। पश्चिम में कौन सा जिला है? पौड़ी गढ़वाल। चार जिले ये आपके हो गए। पांचवा जिला है उत्तर पूर्व में जो कि है बागेश्वर, और छठवां जिला है दक्षिण पूर्व में जो कि है चंपावत। तो कह सकते हो आप दूसरे शब्दों में कि अल्मोड़ा की जो सीमा है वो कुल मिलाकर पांच जिलों से लगती है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। पांच जिलों से लगती है और चंपावत को लेके आपका हो गया छः, तो कुल छः जिलों से अल्मोड़ा की सीमा लगती है, ये आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहली बात कि यदि कभी भी एक नंबर में पूछ लिया जाए कि अल्मोड़ा की सीमा कितने जिलों से लगती है, तो अल्मोड़ा की सीमा जो है वो उत्तराखंड के छः जिलों से लगती है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अन्य तथ्यों के बारे में देखते हैं। इसके बाद आता है अल्मोड़ा की जो स्थिति है उसके बारे में, और ये जो स्थिति है 31 मार्च 2020 के जो आंकड़े हैं उसके अनुसार है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे जब सबसे पहले आप देखते हैं कुल ग्राम के बारे में, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि अल्मोड़ा जिले के अंतर्गत जो कुल गांव आपको देखने को मिलते हैं वो देखने को मिलते हैं 2270। अल्मोड़ा जिले के अंतर्गत कुल 2270 ग्राम देखने को मिलते हैं। अब इनमें से आबाद ग्राम कितने हैं, तो 2173, यहाँ करेक्ट कर लीजिएगा, 2173 गांव जो है ये आबाद गांव के रूप में आपको देखने को मिलते हैं। गैर आबाद गांव के रूप में यदि हम बात करें तो गैर आबाद गांव जो यहाँ पे देखने को मिलते हैं कुल वो छियानवे देखने को मिलते हैं। आबाद वन ग्राम की बात करें तो 28 यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। इसके बाद बात आती है न्याय पंचायतों की। न्याय पंचायतों की बात करें तो वर्ष 2019-20 के आंकड़े के अनुसार उत्तराखंड के इस जिले में कुल मिलाकर पंचानवे न्याय पंचायतें देखने को मिलती हैं। न्याय पंचायतों की संख्या जो यहाँ पे बात हो रही है वो वर्ष 19 और 20 के आंकड़ों के आधार पे हो रही है। यहाँ पे है ग्राम पंचायत, करेक्ट कर लेना है, ये है ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायतों की जब बात करते हैं वर्ष 19-20 के आंकड़े के अनुसार तो यहाँ पे 1160 ग्राम पंचायतें देखने को मिलती हैं। ठीक है, 1160 ग्राम पंचायतें देखने को मिलती हैं। नगर पालिका परिषद की बात करें तो नगर पालिका परिषद यहाँ पे कुल दो नगर पालिका परिषद देखने को मिलते हैं। ठीक है, तहसील की यदि हम बात करें तो यहाँ पे कुल 12 तहसीलें आपको देखने को मिलती हैं। इसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो आपको देखने को मिलता है सामुदायिक विकास खंड, लोकसभा सीट, विधानसभा सीट, इन सब के बारे में हमें जानकारी मिलती है। अब सबसे पहली बात बात होती है लोकसभा क्षेत्र की। तो क्या अल्मोड़ा में कोई लोकसभा क्षेत्र है? जी हाँ, एक है, आंशिक है। आंशिक का मतलब है कि कुछ भाग, एक लोकसभा क्षेत्र का कुछ भाग जो है वो यहाँ पे पड़ता है, बाकी का भाग किसी दूसरे जिले में पड़ता है। सामुदायिक विकास खंड की बात करें तो यहाँ पे सामुदायिक विकास खंड 11 देखने को मिलते हैं। जनगणना 2022 नहीं, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, जनगणना 2011 के अनुसार बात हो रही है। तो जनगणना 2011 के अनुसार यहाँ पे यदि हम बात करें राज्यसभा क्षेत्र की, तो यहाँ पे जैसे लोकसभा क्षेत्र एक आंशिक था, उसी प्रकार से यहाँ पे एक आंशिक राज्यसभा क्षेत्र भी देखने को मिलता है। कुल ग्राम की यदि हम बात करें तो ये आपने अभी देखा कि दो हज़ार दो सौ नवासी ग्राम, इसके बारे में भी हमने बात किया। तो यहाँ पे विधानसभा क्षेत्र पूछा जाता है कि कुल कितने विधानसभा क्षेत्र लगते हैं, तो इस जिले से कुल छः विधानसभा क्षेत्र लगते हैं और छः के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। ठीक है, तो ये तो हो गया कि आपकी चर्चा। तो यहाँ पे आप देखिएगा दो चीज़ें आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पे जो ग्राम दिए हुए हैं ये क्या है, यहाँ पे देख रहे होंगे कि कम संख्या दी हुई है। क्यों? क्योंकि ये जनगणना 2011 के अनुसार है। ठीक है, तो जब प्रश्न में पूछा जाए कि जनगणना 2011 के अनुसार, तो आप यहाँ करेक्ट कर लीजिएगा 2100, जो कुल ग्राम है वो है दो हज़ार एक सौ नवासी, लेकिन जब आबाद ग्राम की बात करते हैं यहाँ है दो हज़ार एक सौ छप्पन, आबाद वन ग्राम 28, गैर आबाद वन ग्राम 9 और गैर आबाद ग्राम छियानवे। हालांकि ये सब नहीं पूछे जाते हैं, सिर्फ कुल ग्राम की संख्या आपको याद रखनी है। यह है 2011 की जनगणना के अनुसार और टॉप में जो दिया हुआ है ये है 31 मार्च 2020 की स्थिति के अनुसार। तो यहाँ पे किसी भी तरह का जो है विरोधाभास नहीं होना चाहिए, चीज़ें स्पष्ट होनी चाहिए। अब बात आती है अल्मोड़ा के अन्य फैक्टों के बारे में, और जब अल्मोड़ा के अन्य फैक्टों पर हम जाते हैं तो सबसे पहले आता है कि यहाँ के भूभाग के बारे में जानकारी। सबसे पहले आपको देखने को मिलता है कि अल्मोड़ा का जो कुल क्षेत्रफल है, कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल है, वो आपको देखने को मिलता है चार लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ बयालीस। कितना देखने को मिलता है? चार लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ बयालीस, चार लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ बयालीस, ठीक है, इतना हेक्टेयर आपको देखने को मिलता है। अब इनमें से वनों के अंतर्गत कितना है? वनों के अंतर्गत है दो लाख छत्तीस हज़ार एक सौ चौरासी हेक्टेयर। कृषि योग्य बंजर भूमि कितनी है? तो ये आपको देखने को मिलता है इकतालीस हज़ार पाँच सौ बावन, ठीक है। शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल यदि हम बात करें तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ अठहत्तर हेक्टेयर। और इसके साथ साथ खेती के अतिरिक्त अन्य उपयोग में लाने वाली जो भूमि है आने वाली, वो है बारह हज़ार छः सौ अड़सठ हेक्टेयर। ये आंकड़े कब के हैं? ये 2018-19 के आंकड़े हैं, इस पर भी आपको गौर फरमाना है। ऊसर और खेती के लिए अयोग्य भूमि कितनी है यहाँ पे? चौबीस हज़ार चार सौ छब्बीस हेक्टेयर। तो यहाँ पे ये जानकारी आपको होनी चाहिए, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, इस क्लास के साथ अटैच रहेगा तो परेशानी नहीं होगी। फिर बात आती है सेंसस से संबंधित, और आपको पता होगा कि सेंसस जो है अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो यहाँ पे ध्यान से इसको रटना है, ध्यान से इसको देखना है। देखो, अब कभी आपसे परीक्षा में ये नहीं पूछा जाएगा कि अल्मोड़ा की कुल जनसंख्या कितनी है, लेकिन याद रखना है अल्मोड़ा की जो कुल जनसंख्या है वो आपको देखने को मिलती है छः लाख बाईस हज़ार पाँच सौ छः, जिनमें से दो लाख इक्यानवे हज़ार इक्यासी पुरुष, तीन लाख इकतीस हज़ार चार सौ पच्चीस महिला देखने को मिलती है। लिंगानुपात पूछा जा सकता है, इसको याद रखना है। लिंगानुपात की बात करें तो यहाँ पे जो लिंगानुपात है वो महत्वपूर्ण है। यहाँ पे लिंगानुपात है एक सौ उनतालीस, ठीक, सॉरी ग्यारह सौ उनतालीस, ये आपको याद रखना है। ग्यारह सौ उनतालीस लिंगानुपात है, ये आपको पता होना चाहिए। जन घनत्व की बात करें तो एक सौ प्रति वर्ग किलोमीटर है, ये भी पता होना चाहिए। लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपका लिंगानुपात। इसके बाद बात आती है साक्षरता दर की। साक्षरता दर की जब बात करते हैं तो यहाँ पे साक्षरता दर देखने को मिलती है ओवरऑल अस्सी दशमलव चार सात प्रतिशत, जिनमें पुरुष साक्षरता जो है वो बानवे दशमलव आठ छः प्रतिशत है और महिला साक्षरता जो है वो उनहत्तर दशमलव नौ तीन प्रतिशत है। इसी तरह से अनुसूचित जाति की जनसंख्या के बारे में बात हो रही है तो याद रखिएगा अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या है, यहाँ पे थोड़ा सा एक नौ यहाँ पे ज़्यादा लिख दिया गया, ये है नाइन नाइन फाइव, एक लाख पचास हज़ार नौ सौ पंचानवे, ठीक है। अनुसूचित जाति की जनसंख्या है यहाँ पे एक लाख पचास हज़ार नौ सौ पंचानवे, जिनमें से बहत्तर हज़ार छः सौ पंचानवे पुरुष हैं और अठहत्तर हज़ार तीन सौ महिलाएं हैं। जिले में कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का जो प्रतिशत है, यदि हम उसकी बात करें तो जिले की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का जो प्रतिशत है वो चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत देखने को मिलता है। अनुसूचित जनजाति की यदि हम बात करते हैं तो अनुसूचित जनजाति की जो यहाँ पे संख्या है वो बारह सौ इक्यासी है और इनका जो प्रतिशत है वो है जीरो दशमलव दो एक। मतलब अल्मोड़ा जो जिला है यहाँ पे यदि हम शेड्यूल्ड ट्राइब्स की बात करते हैं तो इनका जो प्रतिशत है वो जीरो पॉइंट टू वन प्रतिशत है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद बात आती है ग्रामीण जनसंख्या की। ग्रामीण जनसंख्या में देखेंगे तो पाँच लाख साठ हज़ार एक सौ बानवे ये ग्रामीण जनसंख्या आपको देखने को मिलती है। जिले की कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या के प्रतिशत की बात करें तो आप जानते हैं कि विशेष रूप से जब बात करते हैं आप पर्वतीय क्षेत्रों में, विशेष रूप से दुर्गम इलाकों में जब आप बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं, उत्तराखंड की बात करते हैं, पूर्वोत्तर भारत के पर्वतीय प्रदेशों की बात करते हैं, तो ग्रामीण जनसंख्या ज़्यादा होती है, शहरी जनसंख्या अपेक्षाकृत कम होती है। तो उसी प्रकार से जब आप बात करते हो उत्तराखंड के अल्मोड़ा के बारे में तो आपको देखने को मिलता है कि नवासी दशमलव नौ नौ प्रतिशत जो है यहाँ पे ग्रामीण जनसंख्या रहती है। नगरीय जनसंख्या यदि हम बात करें तो बासठ हज़ार तीन सौ चौदह मात्र है और जिले की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत मात्र दस प्रतिशत है, दस दशमलव जीरो वन। तो इसको भी आपको याद रखना है, ठीक है। फिर बात यहाँ पे आती है कि कुछ अन्य फैक्ट के बारे में जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं और महत्वपूर्ण भी होते हैं ये टॉपिक, जैसे औसत जन्म दर 15.80 प्रति हज़ार जनसंख्या में, नवजात मृत्यु दर 20 है यहाँ पे प्रति हज़ार जन्म दर में, औसत मृत्यु दर 6 है प्रति हज़ार जनसंख्या में। उतना महत्वपूर्ण नहीं है, नहीं पूछा जाता, लेकिन जानकारी होनी चाहिए। अब यहाँ पे कुछ विशिष्ट तथ्य दिए हैं, ये आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे आपसे पूछा जा सकता है बिनसर वन्य जीव अभ्यारण्य या वन्य जीव विहार कहाँ पे है? तो याद रखना है बिनसर वन्य जीव विहार जो है वो आपको अल्मोड़ा में देखने को मिलता है। स्वर्गीय गोविंद बल्लभ पंत लोक कला संस्थान कहाँ पर है? तो स्वर्गीय गोविंद बल्लभ पंत लोक कला संस्थान भी आपको अल्मोड़ा में देखने को मिलता है। कुल फल उत्पादन में इसके स्थान की बात करें तो उत्तराखंड में जो कुल फल उत्पादन हुआ 2019-20 के आंकड़े के अनुसार उसमें उत्तराखंड प्रथम रहा। उत्तराखंड के सॉरी उत्तराखंड के अल्मोड़ा की जब बात करते हैं तो यहाँ पे एक स्थान है रानीखेत, और रानीखेत को क्या कहा जाता है? पर्यटकों की रानी। तो याद रखना है पर्यटकों के रानी के रूप में जो प्रसिद्ध स्थान है रानीखेत, वह भी आपको अल्मोड़ा जिले में देखने को मिलता है। यहाँ पे कुछ प्रमुख मंदिर आपको देखने को मिलते हैं, जैसे सोमेश्वर मंदिर, रणचंडी मंदिर, चितई मंदिर, बैजनाथ आदि ये प्रमुख मंदिर भी आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। एक जानकारी और, भारत खंडे हिंदुस्तानी संग, संगीत महाविद्यालय भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अब यहाँ पे फसलों के आंकड़े दिए हुए हैं, ठीक है, उतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है, पीडीएफ मिल जाएगी, आप देख सकते हैं। अब इसके बाद बात आती है लिंगानुपात, जनसंख्या संबंधी प्रमुख तथ्यों के बारे में एक नज़र में यहाँ पे दिए हुए हैं, तो इसको रट जाना है, ये सबसे महत्वपूर्ण है जो भी अभी तक आपने देखा है। सबसे पहली बात, लिंगानुपात के आधार पर राज्य में इसका स्थान क्या है? तो याद रखिएगा लिंगानुपात के आधार पर यदि हम बात करें तो राज्य में इसका स्थान प्रथम है, क्योंकि 1100 से ज़्यादा लिंगानुपात है, तो निश्चित रूप से इसका स्थान बेहतर है, प्रथम स्थान पर है। जन घनत्व के आधार पर राज्य में क्या स्थान है? तो याद रखिएगा जन घनत्व के आधार पर यदि हम बात करें तो राज्य में इसका स्थान पांचवा है। अनुसूचित जाति का प्रतिशत के आधार पर यदि हम बात करें तो राज्य में इसका स्थान चौथा है। अनुसूचित जनजाति के प्रतिशत के आधार पर बात करें तो इसका स्थान बारहवां है। इसी के साथ साथ यदि कुल जनसंख्या के आधार पर राज्य में स्थान में बात करें तो छठवां स्थान रखता है। कुल साक्षरता दर के स्थान पर राज्य में स्थान की बात करें तो सातवां है। पुरुष साक्षरता दर के आधार पर राज्य में स्थान की बात करें तो तीसरा है। महिला साक्षरता दर के स्थान पर बात करें तो सातवां है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। शिशु लिंगानुपात के आधार पर राज्य में स्थान की बात करें तो प्रथम है। नगरीय जनसंख्या के प्रतिशत के स्थान पर राज्य में स्थान की बात करें तो दसवां है। देखो, अल्मोड़ा की जब बात करते हैं तो दो चीजों में प्रथम है। पहला लिंगानुपात के आधार पर प्रथम है और दूसरा शिशु लिंगानुपात के आधार पर राज्य में प्रथम है। तो ये दोनों फैक्ट आपको जरूर याद रखने हैं कि अल्मोड़ा की जब बात करते हैं तो लिंगानुपात के आधार पर और शिशु लिंगानुपात जीरो से सिक्स आयु समूह में जो है ये प्रथम स्थान पर अल्मोड़ा आपका आता है। ठीक है, तो ये तो हो गया अल्मोड़ा से संदर्भित फैक्ट।
जो आपको याद रखने हैं। अब कुछ चीज़ें और हैं जो मैं आपको बता देता हूँ, उसको भी आप याद रखने का प्रयास करिएगा, ठीक है, क्योंकि जिलेवार अध्ययन का उद्देश्य होता है कि एक एक ज़िले के बारे में जो प्रमुख जानकारियां हैं वो आपको उपलब्ध कराया जाए। तो प्रमुख जानकारियों के क्रम में कुछ चीज़ें और हैं अल्मोड़ा के संदर्भ में जो आपको पता होना चाहिए। अब उनकी बात हम करने वाले हैं। सबसे पहले जब अल्मोड़ा की बात आती है तो यहाँ पे काफ़ी सारे मेले लगते हैं और मेलों की चर्चा इस पीडीएफ में नहीं हुई है। तो यहाँ पे बहुत सारे जो मेले लगते हैं ये भी महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। उत्तराखंड से संबंधित परीक्षाओं में ये मेले पूछे जाते हैं। तो उत्तराखंड के अल्मोड़ा से संबंधित जो मेले हैं, पहला है गोलजीव मेला। गोलजीव मेला ये आप सभी को पता होना चाहिए, उम्मीद करता हूँ ये पता भी होगा। इसके साथ साथ आपको पता होगा स्यालदेव वैखाती बिखा बिखौती, ठीक है, ये भी एक मेला है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ साथ कुछ अन्य भी हैं। अब यहाँ पर कुछ स्थान आपको दिए हुए हैं, जैसे मेलों की मैं बात कर रहा था तो सबसे पहले आपका आ जाता है गोलेज्यू मेला, स्यालदेव बिखौती, नंदा देवी और शहीद दिवस मेला। ये चारों मेले जो हैं प्रमुख रूप से अल्मोड़ा से संदर्भित हैं। अल्मोड़ा की जब आप बात करते हैं तो यहाँ पे एक प्रमुख ताल भी देखने को मिलता है जिसका नाम है तड़ाग ताल, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके अतिरिक्त जब नदी की बात करते हैं, अल्मोड़ा से संबंधित प्रमुख नदियों की बात करते हैं तो प्रमुख नदियों में जो स्थान आता है वो रामगंगा नदी का आता है। और कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि अल्मोड़ा जो है वो किन दो नदियों के बीच में स्थित है, तो याद रखना है अल्मोड़ा जो है ये कोसी और सुयाल नदी, इनके बीच में एक पर्वत है जिसको बोलते हैं कांसाई पर्वत, ठीक है। तो विशेष रूप से अल्मोड़ा की जो अवस्थिति है वो कोसी और सुयाल नदियों के बीच कांसाई पर्वत पर है, ठीक है। इसके साथ साथ आपको देखने को मिलता है कि अल्मोड़ा की चर्चा ऐतिहासिक संदर्भों में भी की गई है। सबसे पहली बात जो नाम आता है वो आपको देखने को मिलता है मेरी कुमायूं यात्रा पुस्तक में। और मेरी कुमायूं यात्रा जो पुस्तक है इसमें महात्मा गांधी ने इसमें महात्मा गांधी ने अल्मोड़ा के बारे में बताया है। एक दूसरी पुस्तक है जिसका नाम है कोलंबो से अल्मोड़ा। कोलंबो से अल्मोड़ा जो पुस्तक है ये स्वामी विवेकानंद की पुस्तक है और इस पुस्तक में भी स्वामी विवेकानंद की इस पुस्तक में भी अल्मोड़ा का जिक्र किया गया है। तो याद रखना है कि अल्मोड़ा का जिक्र दो पुस्तकों में देखने को मिलता है, मेरी कुमायूं यात्रा और कोलंबो से अल्मोड़ा। मेरी कुमायूं यात्रा महात्मा गांधी, कोलंबो से अल्मोड़ा स्वामी विवेकानंद का नाम आपको याद रखना है। इसके साथ साथ आपको कुछ अन्य फैक्ट हैं, अभी उसकी भी चर्चा करते हैं, लेकिन ये अवश्य याद रखिएगा जब अल्मोड़ा की बात आती है तो प्रमुख नदी पश्चिम रामगंगा, ठीक है, और कोसी नदी और सुयाल नदियों के बीच कांसाई पर्वत है, जहां पर अल्मोड़ा की अवस्थिति है, अल्मोड़ा स्थित है, ठीक है। इसके साथ साथ आपको पता होगा अल्मोड़ा राज्य की जो जेल है वो 1816 में बनाई गई थी, यह भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। पंडित नेहरू के बारे में आपको पता होगा, पंडित नेहरू स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान दो बार जो है वो अल्मोड़ा जेल में बंद हुए थे, यह भी फैक्ट है जो आपको पता होना चाहिए। इसके साथ साथ कटारमल सूर्य मंदिर, कटारमल सूर्य मंदिर भी आपको याद रखना है कि अल्मोड़ा में है। कई बार पूछा जाता है कटारमल सूर्य मंदिर, कटारमल सूर्य मंदिर। आपको अभी बताया कि रानीखेत, रानीखेत जो स्थान है ये पड़ता है कहाँ पे? अल्मोड़ा में पड़ता है। और अल्मोड़ा रानीखेत में ही कुमायूं रेजिमेंट जो है, जो भारतीय सेना में कुमायूं रेजिमेंट है, कुमायूं रेजिमेंट का जो मुख्यालय है वो यहीं पर है, ठीक है। तो ये भी याद रखना है कि कुमायूं रेजिमेंट का जो मुख्यालय है वो यहीं पर आपको देखने को मिलता है। इसके साथ साथ एक बटा तीन गोरखा रेजिमेंट जो है उसका भी गठन अल्मोड़ा में हुआ था, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आपसे कई बार पूछा जाता है, एक सिंपल सा प्रश्न है कि पूछा जाता है कि प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कौसानी किस पट्टी में स्थित है? प्रसिद्ध जो पर्यटन स्थल है कौसानी कहाँ पर स्थित है, किस पट्टी में स्थित है? तो आपको याद रखना है बोरारो। किस पट्टी में स्थित है? बोरारो नामक पट्टी में जो है ये कौसानी स्थित है, यह भी आपको पता होना चाहिए। तो इतनी जानकारी यदि आपको है तो निश्चित रूप से कोई भी प्रश्न आपका अल्मोड़ा से संदर्भित आएगा, अल्मोड़ा जिले से संदर्भित आएगा तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि जो सेंसस था वो भी हमने देख लिया, जो यहाँ की अवस्थिति है उसके बारे में भी हमने देख लिया, जो प्रमुख स्थान थे उनके बारे में भी हमने चर्चा कर ली, जो प्रमुख मंदिर थे उनके बारे में भी हमने चर्चा कर ली, और इसी प्रकार से क्रमबद्ध तरीके से हम उत्तराखंड के एक एक ज़िले का आगे भी अध्ययन करने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही, इतनी जानकारी आपको होनी चाहिए, एक बार रिवाइज कर लीजिएगा और एक पेज में ये नोट्स तैयार हो जाएगा, एक पेज में आप इसका नोट्स भी तैयार कर सकते हैं। तो आज की जो चर्चा है यहीं पे उसको विराम देते हैं। धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।